क्लास 10th ICSE में हो, चाहते हो सुमिता अरोरा की किताब पढ़ने, क्लास 11th में आए, आज मैं आपको बताऊंगा कि सुमिता अरोरा की किताब को कैसे पढ़ना है। इस बुक को बहुत सारे स्कूल्स में ये किताब चल रही है और इस बुक को अच्छे तरीके से कैसे पढ़ें तो उसकी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बता दूंगा। आपको सुमिता अरोरा को कैसे फुलर यूटिलाइजेशन करें अगर आपके बुक ये जो है बुक आपके 10th ICSE में चल रही है। तो पहली चीज बता दूं, सुमिता अरोरा जो पूरी की पूरी बुक है उसके अंदर सबसे अच्छी चीज क्या है, उसके अंदर इस तरीके के आपके बॉक्सेस बने हैं और जिसके अंदर आपका पूरा का पूरा क्या रहता है, कुछ कुछ फैक्ट्स दिए रहते हैं, कुछ कुछ क्या दिए रहते हैं, फैक्ट्स दिए रहते हैं, did you know type का एक वो इंपॉर्टेंट होता है। और दूसरी कोई अच्छी चीज आती है तो लेटेस्ट रिवाइज, ऐसे क्या दिया रहता है, इस तरीके से कुछ ना कुछ आपका लेटेस्ट रिवाइज दिया रहता है और आपका यहाँ पे सॉल्व प्रॉब्लम्स दिए रहते हैं, सॉल्व क्या दिए रहते हैं, प्रॉब्लम्स दिए रहते हैं। तो ये एक अच्छी चीज है, यही इकलौती अच्छी चीज है किसके अंदर, 10th ICSE, 11th ISC, आपका 11th, 9th ICSE और 12th ISC की सुमिता अरोरा बुक के अंदर। सुमिता अरोरा की अगर हम लोग बात करते हैं तो उसके अंदर आपको अगर आपको आपके स्कूल में चल रही है तो क्या केवल और केवल करना है, उसके अंदर से let's recap पढ़ना है आपको, उसके अंदर से जो है आपका पीछे जितने भी सॉल्व दिए गए हैं उसको पढ़ना है, वही इकलौती चीज है किसके अंदर, आपका सुमिता अरोरा बुक के अंदर। बाकी अगर आप चाहते हो कि सुमिता अरोरा के सामने बैठ के और उसके बाद भगवान भरोसे हो, फिर आप सुमिता अरोरा के भरोसे मत बैठना, भगवान के भरोसे बैठना। क्यों? क्योंकि प्रोग्रामिंग के नाम पे उसके अंदर कुछ नहीं है। प्रोग्रामिंग ऐसी दी गई है कि आपको दूसरी दुनिया से सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, सुमिता अरोरा मतलब क्या याद रखना है आपसे, केवल और केवल थ्योरी पोर्शन। लेकिन सर आप प्रोग्रामिंग कहां से पढ़ें, अब बात यह आती है प्रोग्रामिंग कहां से पढ़ी जाए। तो प्रोग्रामिंग कहां से पढ़नी, तो उसके लिए मैं आपके सामने 9, 10, 11, 12 कहीं भी हो उसके लिए बेस्ट बुक जो मैं आपको बताऊंगा, अंडरस्टैंडिंग ISC, ठीक है। एपीसी जो है आपकी बेस्ट, विजय कुमार पांडे जी ने और आपका दोनों दिलीप कुमार दे और विजय कुमार पांडे, ठीक है, ये दो लोगों ने इतनी अच्छी बुक लिखी है कि आपको प्रोग्राम जो है एकदम प्रिसाइज फॉर्म में मिलेंगे। यहाँ पे प्रोग्राम्स आपको कैसे मिलेंगे, एकदम प्रिसाइज फॉर्म में मिलने वाले हैं, किसके अंदर, एपीसी के अंदर। और दूसरी बात रही थ्योरी की, थ्योरी की आप भाई अगर सुमिता अरोरा से अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन करा लोगे तो अच्छा है, वहां से आपकी थ्योरी तो नो डाउट अच्छी प्रिपेयर हो जाएगी, ठीक है। वही इकलौती चीज है जो इस किताब के अंदर अच्छा है, वो है आपका थ्योरी पोर्शन, ठीक। लेकिन प्रोग्राम प्लस आउटपुट्स की अगर आपको प्रैक्टिस करनी है प्लस आपको थ्योरी पोर्शन तीनों देखना है तो उसके लिए आपको मैं क्या सजेस्ट करूंगा, आप जो है एपीसी पे जाओ। एपीसी पे प्रोग्राम एक नंबर है, ठीक है, आउटपुट्स आपके उससे भी बढ़िया है। उसके बाद थ्योरी की बात करें, थ्योरी आपका एवरेज दिया गया है, बट ये है कि आपको समझ में आएगा, आपको क्लीन, आपकी साफ सुथरी जो राइटिंग पैटर्न है किताब का वो बड़ा अच्छा दिया गया है उस किताब का अगर एनालिसिस करें, ठीक है। तीसरी जो मार्केट में एक बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग किताब है वो शायद आप सबने देखी है, वो कौन सी है, किप्स की है आपकी, ये आपकी किप्स की ये किताब है। इसको अगर उठा के आप देखते हो किप्स वाली किताब को, तो इसके अंदर क्या होता है, किप्स के अंदर आपको क्या करना होता है, किप्स की अगर हम लोग बात करें, किप्स के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, प्रोग्रामिंग मॉडरेट दी गई है। प्रोग्रामिंग कैसी दी गई है आपकी, मॉडरेट दी गई है, बहुत ज्यादा हाई लेवल नहीं है। उसके बाद बात करते हैं आउटपुट। आउटपुट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो PYQs हैं इसके अंदर अच्छे से यूज किए गए हैं। तो आपको अगर PYQs से प्रैक्टिस करनी है तो आप किस पे जा सकते हो, आप किस पे जा सकते हो। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात आती है कि थ्योरी पोर्शन, फिर वही बात आती भाई, थ्योरी के लिए मैं बताऊं तो सुमिता अरोरा को कोई नहीं बीट कर सकता। थ्योरी के लिए क्या, सुमिता अरोरा को कोई नहीं बीट कर सकता। लेकिन बात यह आती है कि सर जाए सुमिता अरोरा आप खरीदें, अगर आपके पास किप्स है तो क्या कर लेना, थ्योरी उसकी भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है, वहां से बस एक बार क्या करना, अगर आपके किसी के फ्रेंड के पास होगी, आपकी लाइब्रेरी में अवेलेबल होगी, तो एक दो दिन के लिए इश्यू करा के, ठीक है, किप्स से पढ़ने के बाद क्या करोगे आप उससे कंपैरिजन करा लोगे। बाकी मेरे नोट्स हैं, ICSE Connect पे आप सब हो तो वहां पे तो ऑलरेडी हम लोग किसकी करते हैं तैयारी, 100 नंबर की करते हैं। मतलब अगर आपको क्या चाहिए, 100 नंबर चाहिए, तो आप सबका स्वागत है कि इसमें तैयारी 100 मार्क्स के बैच में 9, 10th, 11th, 12th सारे बच्चों के लिए ICSE Connect link नीचे दिया गया होगा, ICSE Connect पे आप आ सकते हो और क्या कर सकते हो, 100 नंबर की तैयारी। वहां पे हम लोग सारी चीजों की बात करते हैं। लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, और आपको हम बता देते हैं कि जो हमारे बैच है उसके अंदर सब कुछ प्रिसाइज फॉर्म में दिया जाता है, ठीक है। चलो तो आपको मैं मोटा मोटा बता दिया मैंने क्या करना है भाई। सुमिता अरोरा अगर आपके पास है तो प्लीज आप थ्योरी अच्छे से उससे पढ़ लेना, लेकिन प्रोग्राम के ऊपर डिपेंडेंट मत होना। रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको बहुत अच्छे नंबर चाहिए, मैं 100 की तो बात ही नहीं कर रहा, ठीक है, बहुत अच्छे नंबर चाहिए। अगर बात करते हैं 100 नंबर की, अगर आप करते हो तो आउटपुट हो गया, थ्योरी हो गया, ये सारी चीजें, एपीसी आप उस पर जा सकते हो। प्रोग्राम और आउटपुट अच्छे हैं, थ्योरी के लिए थोड़ा सा कुछ कुछ टॉपिक्स उसके अंदर मिस हो जाते हैं, तो इस वजह से दूसरी बुक्स को आप प्रेफर करना जरूरी। किप्स है तो किप्स का लेवल जो है वो मॉडरेट है। किप्स का लेवल कैसा है, मॉडरेट लेवल है, तो आप इसको अगर आप मॉडरेट हो, आप एवरेज स्टूडेंट हो तो इसके ऊपर जा सकते हो। बाकी आप सब इसी तरीके से पढ़ाई करते रहो, कोई दिक्कत परेशानी कष्ट होगी तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो। So fine, all the best, thank you.